दो मुरुपान और मध्यपान सहथ के लिए हानिका रखें, इससे करक रोख होता है आए हानिका रहा हाई मुपान और में भी जसे लिए टकार कर।ब खेंगे लिए हानिका रहा हानिका रहा है तर शेलोडिखा क्वाइब बाइब दिया क्माइब प्राइब पोर दिंग झाल शब्सक्राबर स्चारा एंग और यंग हुआ। अदिलिए सावा प्रोडने चाली कर देंग प्रोडने चाली कर देंग एफ प्रोडने कर देंग अ.. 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 अलिया कर दो कर दो शादी का मतलब सिर्फ यही नहीं होता है दोनों पक्षों की दलीलों को सुनने के बाद आप दोनों को छे महीने एक साथ रहने का आदेश यह अदालत दे रही है अब आखरी सुनवाई सोला जुलाई को होगी अब आखरी सुनवाई अब आखरी सुनवाई आखरी सुनवाई साथ अब आखरी सुनवाई यह बिंद एंग कर दो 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 हुआ हुआ है हुआ हुआ है जब देखो तब लगा ही रहता है जो कहना था क्या दिया आप क्या है चेक शर्ट गुंग्राले बाल कहा था ना दिखाई दिया ओ वैसा ही है क्या फेस्बुक प्रोफाइल पिक भेजा था ना अरे चुपकर वो धर्मेंदर की पुरानी फोटो थी हुआ ही मैं की फोटो क्या देख तुझे सब कुछ पता है अब तुफोन रख मैं ऐसे देखती हूं जब मर्जी आती है पताने किसको किसको उठा ले लाता है आयो मिस्टर येस अब वो मैं ही हूँ क्यों बे तुझे कोई काम धंदा नहीं है क्या फेस्बुक फ्रेंट बता कि ब्लैक पिल करता है अलो होल्डाउन तुमने पहले जो कहा वो करेक्ट है पर मैं दोस्त के लिए जान देता हूं अब उनका नाम मर्विंद है क्यों रहे इतनी जल्दी नरम पढ़ गया मुझे करती हूं पुलीस को फोन करती हूं तेरे जैसे लोग मार्केट में बहुत हो गया पुलीस के डंडे पढ़ेंगे ना तब अकल आएगी है अप उनका भी बैक्ग्राउंड है वहां पर देख लेंगे क्या है सुनना उसने मुझे मेसेज किया क्या बात कर रही है मेरा इंतिजार करके वो चला गया फेस्बुक में अन्फ्रेंड भी कर दिया बात में बात करती हूं मेरी फ्रेंड को एक लड़का ब्लैक्मेल कर रहा था तो गुस्से में बोल दिया मिस अंडरस्टैंडिंग इतना कुछ बोल दिया अपन को एक तो अपन सुपरस्टार का फैन है उनको पता चलेगा तो कितना बुरा लगेगा हां मेरी इज़त का किछरा हो गया आद तेरे क कि मुझे से हाल मेरा बेहाल है हम दिल से शा जहां पर इस वक्त जेब से कंगाल है मेरे सामने बैठी है जो भूपसूर्ती की मिसाल है आखों में अंगारे हैं पर होटों पे प्यार का गुलाल है समझनी आया क्या एक्स्क्यूज मी कुछ नहीं तुझे माफ किया ये बुलन किया सब्स्क्राइब कर दया आखोंए एक क्या यार किनी तिर गर दिया देदा है शुटा एसंवीं अरे तेरा कौन सा काम गण आखो नक को सब पता है सच के रहा हो यार किट्टू, किट्टू, कि इसके बाया, यस्टडेए, किट्टू, कि अर्टू, वो तो लाया कि ने, लाया हुआ यार, तिरा ये काला चेशमाज़ा लगाष्टू मेट माइ फ्यान्सी एपियान्सी समिता, हेलो, हेलो क्या भब है हम् हाई मैडी नमस्ते नमस्ते यह लड़की प्योर इंडियन है यार I'm so lucky you know इस टाइप की लड़की बड़ी किसमत से मिलती है यार यह ले रख ले थैंक्यू यार तू भी ना अगले अपते मेरी सगाई है तुम दोनों को जरूर आना होगा जरूर आएंगे पक्का आएंगे यह वरी लखी थैंक्यू यार बैटो स्वीटी ए हॉटी मानिंग सर्वाट्स आप बास अब तक दो बार कॉल कर चुके हैं जल्दी जाये सर मीटिंग स्टार्ट हो गई है बात क्या है तुछ ज्यादे होट लग रही हो जाये ना सर लेट हो रहे हैं अब अब आपको प्रूफ करने के लिए अच्छा मौका है मुझे विश्वास के लिए तुम कामयाब होगे ये अदेट स्ट्रेट, स्ट्रेट, स्लोव देखो, कलस धीरे से छोड़ो कलस धीरे से छोड़ो लेफ्ट में गाड़ियां आ रही हैं देख रही हो, न वो हॉरन बजा रहा सुनाई नहीं देता तुम्हे तुम पहले गाड़ी रोको लगता है पीछे वाला पागल हो गया, तुम गाड़ी रोको देखो, कितनी बार समझाया है तुम्हें, वही मिस्टेक रिपीट करती हो प्राब्लम तुम्हारी नहीं है, तुम्हारे दिमाग की है वैसे भी, बेकार की लकीरे खीचती हो न, तुमसे बस वही काम हो सकता है मुझे बोलती है, मुझे कार चलाने न, अगर ऐसे ही कार चलानी है, तो दुबारा मत चलाना प्लीज बेबी, इवनिंग सिक्स ओ क्लॉक का प्लान याद है न, ट्रिजॉर्ट बुक की है बाइबी, न, बाइब उन्ह श्रकार्वियों, इस अड़ी ऑपार्याइब, बड़ी यूविके है पेंटर की कलपनाओं से जन मिलेती है फ्रस्टिशन थोड़ी लगन दिखाओ बेटी ओकी सर इसी तरह कि तुम्हारी पेंटिंग्स में रोमेंस और पैशन है श्री देवी तैंक यू सर वाव यह टेटेलिंग सब की वस की बात नहीं है गोड़ वर्क मातुरी थांक यू सर आज की सोसाइटी में इतनी सेंसिटिविटी से जीना बहुत ही मुश्किल है गौड ब्लेस यू सर अंदर आपको बॉस बुला रहे हैं बॉस तो हमेशा बुलाते रहते हैं कभी तुम भी बुलाओ सर इसके अलावा आपको कुछ सूचता है क्या जिस काम की जब जरूरत हो तब करना चाहिए बादल चले जाये तो उसके बाद बारिश नहीं होती जिंदगी में हर चीज का टाइमिंग होना चाहिए सर तुमारे जैसे यंग बच्चों को नए आइडिया इसके अभी जरूरत है क्या कहते हो ये संक शॉली मैं अपना बेस दूंगा कोई बात नहीं कोई जरूरी कॉल होगा बात कर सकते हो थैंक्स अंकल बाई बाई डाइड बाई हलो हा बोल मुझे ऐसा लगता है कि बिजनेस में आकर मैंने उसे पूरी तरह एग्णोर कर दिया है इसलिए वो इतना शरार्ती और बेफिक्र बन गया है इतने दिरों तक उसने फूल इंजॉय किया कम से कम अभी थोड़ी जिम्मेदारी लेगा और प्रोजेक्ट को आगे लेकर जाएगा तो इससे जादा खुशी के बाद क्या होगी तुम्हें एक बात बताओं क्या जब यह पैदा हुआ था ना मुझरा देख रहा था साला ऐसा पेपर में छपा था है ऩरे दो यार मुझे भी वू मैंसेज आया है क्या भी रहया या छाच पी तुझे दिखाई नहीं देता है चाह ने रखी है फिर भी पूछ रहे है ज्या चाहितना क्याmbre रहा है क्या पुछे बन रहा है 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 सुन जरह इसे देख यह इनिसंट लग रहा है तुझे क्या यार तू भी आजकल किसी पर भरोसा मत करना तू भी इदर बैटा बैटा क्या सोच रहा है चल अप उनके साथ उसके चम्री उदेड के आते हैं अरे मैं भी चलता हूं ना यार तू तो बहुत बड़ा दारा क्या आता हूं देदर हूं अ यारे अब उनकी बेंगो चाड़ता है तो क्यों रेश शाने मेरी बेहन को तू डिस्टरब करेगा मेरी बेहन को डिस्टरब करेगा ने कुछ नहीं कि निमत ते ही निमत थे लिए निगीवारू करेगे तूम नहीं मेंसेज बेजा न долgage रहा है अरे यह मुझे दिस्टरब नहीं कर रहा था पस इग् नौर कर रहा था जिससे में परिशान थी अंसॉडरह मुआम और टिंगा बढ़ہ है है के इसंदम क्या एर सोगए अब बोल प्रॉब्लम क्या है सर मेरी बहुती सिंपल फैमिली है सर हां मुझे मेरी फैमिली का ध्यान रखना है हमेशा उन्हें खुश रखना है बहुत जल्दी मुझे एक कमपणी शुरू करनी है सर ऐसी परिस्तिते में मैं आपके बेहन को कैसे छीड सकता हूं आरती मुझे प्यार व्यार से बहुत डर लगता है कौन से युग में जी रहा है भाई तु सुभीशी ग्रूप अव इंडस्ट्री की एमडी तेरे को पसंद कर रही है अरे ताबर तोड़ तेरी किस्मत बदल जाएगी पागल उट नाम क्या है सर मेरा नाम वरून है देख वरून लाइफ में पहली बार मेरी सिस्टर ने कुछ मांगाया मुझसे और इसके खुशी में मेरी खुशी अरे तु इधर आ अरे इधर आ नहीं मारेगा उदर देख देख कितनी सुन्दर है तु अच्छा पड़ा लिखा लड़का है अरे आरती से शादी कर ले पता नहीं कब कंपनी शुरू करेगा अरे लक्षमी घर आएगी तो कली शुरू हो सकती है समझा क्या चल बाई आम सॉरी इट सो की तुम्हारी बाते बहुत अजीब लग रही है शर्म नहीं आती तुम्हें शर्म किस बात की खजू राहों भी हमारे हिंदुस्तान में ही है इसी बात पर चेस्ट विश्वा मित्र भी अगर तुम्हारी तरह शर्माते न तो मेनका के साथ उनकी कहानी नहीं बनती समझ लो हम लोग भी मेनका ही है इन सब चीजों का तो बढ़ापे में बता चलेगा जवान रखना है तो जवानी की डोस लेनी पड़ती है बस तू चुपचाए तो मुझे फॉन का पासवर्ड याद नहीं आ रहा है पासवर्ड अरे पासवर्ड बोला तो एक शैर ही याद आया यारो मोबाइल फोन अनलॉक करने गया तो समझ नहीं आया किस गल्फिंड का नाम रखा मैंडी मस्त है ना इक्स्क्यूज मी क्या गा तुमने यह वापस आ गई अरे मैंने तुमको नहीं बोला मैडम वो तो शैरी शुना रहा थे तुमने बोलो ना यह वाप में तो चौका मार दिया दो तो अशाए पर भी लड़कियां पढ़ जाती है हां माधूरी, गेट इन, सीन मत क्रियेट करो, प्लीज बैट जाओ क्या हुआ तुम्हें, बताओगी, पुछ नहीं, तो मुझे इगनोर करके क्यों जा रही हो, नहीं रहो मैं तुम्हारे हिसाब से नहीं रह सकती, मुझे ऐसे रहना पसंद नहीं हैं, हम क्या नाइनटीन एटीज में रह रहे हैं क्या, माधूरी तुम्हें तुम्हे तुम्हे तुम्हें अब तक टच भी नहीं किया है, नाम के लिए हम सिर्फ रिलेशन में, वट्स रॉंग विध राहूल, प्लीज ऐसी बाते मत करो, तुम्हें क्या हो गया है, हमारा रिलेशन अच्छा ही तो है ना? What the heck is this? You call it a good relation? सच बात बोलूं तो, तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है, तुम मुझसे प्यार करती हो, ऐसा सोचती हो, पर तुम्हें मुझसे प्यार नहीं है ऐसा कुछ नहीं है, राहूल, I love you, पर, पर, but what? प्यार नहीं, भरोसा भी नहीं, you need to trust me, मातुई राहूल, प्लीज भरोसा नहीं रहा, मास्टर, इतने दिनों से मैंने जिस प्यार पर भरोसा किया था, वो ये नहीं है, कुछ अंजाना सा दुख है, उस दुख से बाहर नहीं आ पा रही हो, मैं प्यार मतलब दो दिल मिल गए तो काफी है सोचती थी, पर अभी सब समझाया, दो शरीर जब तक नहीं मिलेंगे तब तक प्यार नहीं होता, क्यों मास्टर, ये प्यार का मतलब क्या शरीर तक ही रह गया है, हर इंसान शरीर को ही देख कर क्यों बात करता है, लेकिन दिल में जाकर कोई क्यों नहीं देखता है? चोड़ा आलिया इय और छोड़ा और अजेटे दरवाणओं नौल रूधे दर्वाच था नहीं हुआ मीद्ट काव प्लीट कामा रैसलो हुआ के दरवार सकतिया अबसेक्स करा बनसी में है अधार जाओ मतरोफ टॉक्ती दर्वाजा खूलो अर्जिंट है एए बाहरो तुमसे ही बोल रहे हूं तंगे घूम रहे हैं शरम नहीं आती यही बहुआ जाएगी यह क्या घट्यापन कर रहे हूं अब यही देखना रहे गया था मुझे तुरंट मेरे रूम से बाहर निकलो अरे यही इसको समझा कितनी बार कह रहा हूं इससे कोई और रूम देख लेते हैं चलते हैं सुनती है क्या तो अब यह एक और है हां क्या हो गया कितना टाइम लगेगा अरे थोड़ा वेट किया करना आ रहा है मैं रख क्या रहे इधर क्या देख रही है उधर देख रहती है उस मनुस ने अप उनका मुड पहले खराब कर दिया था उपर से तुने फोन करके और बिगाड दिया कौन यार और कौन वही शैतानी शकल वाली उसका उसका नाम भी याद नहीं आ रहा मुझे पर हुआ क्या यार अच्छे से मजे कर रहे थे तेरे को इससे क्या मतलब अब कहा जा रहे हैं हम घर जा रहे हैं डैट ने हम दोनों को फॉरण बुलाए तेरे आगे अपन हाँ जोड़ता है अप उनको छोड़ दे तेरे कोई समालना भारी है तेरे बाप को कौन चे लेगा अब आप उनको इंपोर्टेंट किसी चीज़ की जरूँत नहीं है इधर साइड में रोक आप उनको जाके नए फ्लैट लेगा तु तेरे को बताया नहीं ना अप उन और आलिया नए फ्लैट देखेंगे ऐसा डिसाइड किया है अरे तेरा कोई ठिकाना तो है नहीं ऊपर स मॉम डैडी ने अजन्टली बुलाया था मुझा तुमारे डैडी अपने फ्रेंड के घर लंज पर जा रहे है तुम जाकर तयार हो जाओ ओके वाह ओमलेट एई वो उसके लिए है तू हात मत लगा अरे इसको इतना खिला रहे है ये यू एस जाके पीजा बर्गर खाकर भै ब्लीज ऐसके लिए देई आजिए बहलेट किसी भी मुर्गी अ ईंदिया हो तुम्हारे हाथों हमरित बन जाता है तुझे भी आतमें हीं चलना है ज़ुलडि60 तुन तु रेडी है अच्छा तो दीख रहा हूं क्या अर्विन हां जा हो रहा है अ कुछ ने डाड़ी सब बढ़िया चल रहा है बस इसके साथ गुमना है या कुछ ट्राइबी कर रहे हो आ ट्राइब कर रहा हूं पर कुछ सेट नहीं हो रहा है तुम्हारी विशेष्टा क्या है क्या मतलब बी यह हां बी यह फाइन और बी यह पढ़ने के बाद क्या करने का सोचा है हां ऐसा क्यों कह रहे हो डेड़ी कागिवंद्र राव बी यह कितने बड़ेटर हो गय आपको पत हाँ ओके डड़ी सुनो मेडि के लिए लड़की देखने आया है सभी डिसेंटल विहेब करना समझ गया ना अरे भाई कॉंग्रेट्स आ डबल पाटी अगर मुझे पसंद नहीं आई तो तेरी शादी करवा दूंगा मैं अरे जा एई महारिशी जी नमस्ते मादुरी के बचपन से यही गुरू है वो जो कुछ भी सीखिये इनी से सीखिये अपनी अद्भूत पेंटिंग से वो मुझे भी इंस्पायर करती है हाँ अंकल रंग जबर्दस्त है नेरलाइक है यह एशियन मतलब अब्स्ट्रेक्ट पेंटिंग्स ना पेंटिंग्स बहुत अच्छी है उपर बहुत सारी पेंटिंग्स है इन्ही ले जाकर दिखाओ बेटी ज़ा बेटा क्या है इधर बैटना अप उन सन्हीं होगा अप उन साथ में जाता है अब यह आता हूं हां बुलो सुन तु तेरा समान बांद ले अप उन लोग नए फ्लैट देख लेते हैं अच्छा हां तु शौक हो जाएगी अप उनको पता था फिर भी तेरे को बताता है अब उनको जॉब मिल गया है हां जॉब तुझे किस ने दी अब उनके पीछे कौन है मालम कौन है मै तुझ ने आएगा क्या ठीक है कुछ भी हो अभी मैं बिजी हूँ बाई अंदाज महबूब भी क्या चीज है उन्हें ना कहने में भी हां सुनाई देती है वो कहते हैं बहुत बिजी हैं उसे मिलने का जित हमें खाई जाती है तुम्हें पूछे बिना तुम्हारी पसंद जाने बिना तुम्हारी शादी की बात हो रही है इसलिए बुरा लग सकता है पर माधूरी एक बात सोचो जिंदगी एक कड़वा अनुभव के कारण रुख जाये और हम उसी को सच मालने क्या यह सही सच क्या है यह जानना है तो नए अनुभवों के लिए आगे बढ़ना ह वैसे तुमने कहा था तुम मुझे कुछ बताना चाहती थी आग्चिली माधव इस शादी के बारे में मैंने बहुत सोचा पर हां वो मैंने भी सोचा इस शादी के लिए राजी होना मुझे इतना इसी नहीं लगा आज तक माबाप से मैंने जो कुछ भी मांगा उन्होंने कभी मना नहीं किया इसलिए उनकी इच्छा को मैं कभी भी ठुकरा नहीं सकती हूँ पर माधव तुम्हारे साथ एज़स्ट होने के लिए मुझे थोड़ा टाइम चाहिए लिए थोड़ा टाइम चाहिए दाट सिट माधव यह यह कूल मुझे समझ आ गया डूंट वरी परवन यह बहुत पीलिया यार तुमने आज तुम्हारी सुहाग रात है वो लड़की रहा देख रहे होगी जाओ ना यार अवे वो जब छोड मुझे देना सही तो कह रहा है अरे इनफ यार वहां कमरे में दुलहन की हस्ततें बढ़ती जा रही है यहां दूलहा की बोतलें बढ़ती जा रही है यह अपनी शारी बंद कर यार अरे चुपचा पी बे अरे मेड़ी जाना अब कि अवे है अश्त में है अरे तो अन दृभर जाए जें है झाल कि अव्या है हुआ हो कि हुआ है कि हाए कि हुआ है हुआ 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 शादी का मतलब सिर्फ यही नहीं होता है छोड़ो ना आफिस जाना है क्या है पहले की तरह जंगली रहते तो कितना अच्छा होता ना सुबह सुबह उड़ते शिकार पर जाते वापस आते और विस तर पर चड़ जाते समझ नहीं आया क्या तू कहां मिल गई रहे अप उनको डेड़ दिमाग वाली हाथी भाग शेर फूट मोगरे का फूल यह सब होता है जंगल में मैं समझी नहीं मैं समझां क्या मतलब कितने परिशान करते हो सुबह सुबह मुझे इसे परिशान होना कह रह resolu है अरे जंगल में होते थे तो ये बोस ओफिस ये सब नहीं होता ना अपन राजा होता ओर तू अपूनकी रानी है और अप उनकी बात तरह को समझ में ताइम हो गया किस चीज का ओफिस जाना होगा अब उन कह क्या रहा है और तू कर क्या रही है हम जंगल में नहीं है तुम राजा नहीं हो ना मैं रानी हूं हम तो प्रजा है अप उन तो तेरा गुलामी सही है मेरी जान तू अप उनकी रानी है जाओ सुबह सुबह प्यार करते तो दिन अच्छा जाता ऐसा सुना है मस्त कस्रत भी हो जाता है क्या वोलती है अच्छा तो फिर जिम जाके कस्रत करो न पता है तुना बहुत चालाख है हर लड़की चालाखी होती है गड़े कहीं के अबोल है बाटी वस्ताइट कैसी रही है अरो बोला यार है फोन ट्रक एई कहां जा रहे तु ओफिस जा रहा हूं नाश्ता तो करके जा नहीं भूख नहीं है हुआ है हुअ हम अरे सब्सक्राइब दॉस है अरे सुब्बु अरे तुदर क्या कर रहा है मैं यहां का टीम लीडर हूँ अरे आज्या पुन में इधरी काम कर रहा है थैंक्स क्या इतना हुसा क्यों कर रहा है प्लीज ठीक है हाई भाभी हाई मैं तुम्हारे लिए ब्रेक्फास्ट लेकर रहा हूँ अरे मैं खुद आ जाती ना सासुमा ने खा लिया ममी सेहलो की साथ किटी पाटी में गई है भाभी सब ठीक है ना अहां अके मैं समझ सकती हूँ आप कैसा फिल कर रही है नया घर नए लोग जानती हूँ आपको थोड़ा आजीब लग रहा होगा शॉपिंग करने चले है ठीक है हलो कातिलाना अंदाज है तेरी चलती है तुझसे ये सांसे मेरी हर पल खुद को तेरे ख्यालों में पाता हूँ मेरी जान इसे महबबत नहीं तो फिर क्या कहूँ वाँ उस्ताद वाँ क्या है शायर अच्छे मूड में लग रहे हैं अरे तुम याद करो काफी है बस करो अब अरे क्या है इतना खामोश कुएं कहां हैं घर में वक फ्रॉम होम चीटिंग मेरे को बताया नहीं ना बताती तो तुम ओफिस जाते हैं यह भी तू सच बोल रह आई है आहे हूं जल्दी आ जाना और कुछ स्पेशल नहीं है क्या और क्या स्पेशल जाहिए रूक्षरा आज कुछ नया ट्राइ करते हैं नया ट्राइ करने के लिए क्या है अरे क्या बात करें लिए अभी तो आप उनके कहाने शुरू है आगे ये कहानी और कितने मोड लेंगे जानती है क्या कि सोचो और सोचो मैं सोन नहीं रही हो अरे तु सुनरे लिए अब उनको पता है मैं नहीं सुनूंगी अरे बद्बाश बाए हाँ बोला अरे कहां पर है तु यहां पैग रेड़ी रखा है कहां आना है घर जा रहे ला हूँ आलिया वेट कर रहे लिए क्या यार तु यह बहकी बाते कर रहा है लड़की क्या मिली तु तो अपने दोस्त को भूल गया अरे नहीं रहे भाई ऐसा काई को बोल रहा है आज नहीं तो कल बैठेंगे देख में दो पैग तो मार चुका अरे अरे अर्जिन मीटिंग है तु चल ना यार तरे को ज्यादा पैसा देगा चल चल ना बाई चल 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 अरे किदर बैठा है मेरा यार यह रहा है अरे यह इसे दे रहा है अरे अरे अपना भाई समझ ले बाद में देख लेंगे काई बैठा है मेरा यह यह रहा क्या हुआ इसको अरे चोटू क्या लेकिया है चिकन तंगडी मंगवाया तो कवे की तंगडी लेकराया है अईसा लग रहा है मुर्गी बीमार है तो अपन बात कर रहा है तु जा रहा है जा दूसरी लेकरा अरे वह यह देखो ना अपन से उश्यारी कर रहा है अबे अपना पंटक बंद करना हां अब बता तेरा मुझा एको सड़ा हुआ है अच्छा ये छोड़िए बता तेरा स्वागरत कैसा क्या खाक हुआ क्या जानता है पहली रात को क्या कहती है कहती है शादी ये सब करने के लिए नहीं किया है अरे यार मैं कोई रीपिस थोड़ी ना हूँ मुझे ना कह रही है मुझे एक बात बता भाई पैक तुम्हारे सामने रख दिया जाए और तू बिना पिये ऐसे रह सकता है क्या ये बहुत मुश्किल है बाई चीर्स अरे सभी एक जैसे नहीं होते रहे बाई जड़ा प्यार से समझा अराम से बात कर टाइम लगेगा इतनी सी बात के लिए आईसी जल्दबाजी करेगा क्या अब ये मैडी हूं मैं मैडी तू बस मुझे इग्नोर करने वाले एक लड़की दिखा बस एक लड़की दिखा मुझे खुद को तोप समझती है क्या वो अरे मैडी भाई वो तोप नहीं है और अपन भी कोई सिपाई नहीं है अब चल रात बर यहां बैटके दारू पिता रहेगा क्या खतम होगे बॉटल भी खतम होगी अब चल अरे पगले यह ना अब यह तेरी तोप चल दोस्त मेरा दोस्त तुए मेरी जान अंदर आना अरे नहीं मैं घर जाता हो यार कुझा अलिया अलिया बियाए अलिया बियाए अलियू अलिया पिल्थ बिल्थ क्या है यह देखी कि क्या सप्राइज एक तो लेट आए उपर से इस मुसीबत को भी साथ ले आए अरे बार बार उस अड़े में जाके काई को बैठूं इधर तु और मेरे साथ बैठते हैं अरे ब्रैंड पसंद नी आया क्या अरे बात यह है कि मेरे लिए तुने प्यार से चिकन बनाया ना दारू के साथ चिकन जबर्दस लगता है वैसे भी दारू पीने के बाद क्या करना अपने को पता है नो वे ड्रिंक करके मुझे किस करोगे मुझे नफरत है अरे तेरी नफरत को पुन प्यार में बदल देगा प्लीज दूर रहो मुझसे अरे जिसे देख लही हो रोज ऐसे ही पिकर आरा है ऐसे पिएगा तो कैसे चलेगा अलिया अलिया दुबारा पुन कभी लेट नहीं आएगा अलियार कि अग्यार कि मैं विक्ष आया हूं न तो यह मत कहना कि तुम यहां नहीं सो सकते कि सूँगा तुम्हें यहीं हां अग्यार अग्यार आए यह लाइट मेंना मुझे बिल्कुल भी नीन नहीं आती है इसलिए चपचाप इस लाइट को बंद करो भी सुन माधुरी को घर जाना है तु ड्रॉप कर क्या नहीं मौ मुझे बहुत काम है अच्छा बता तुझे क्या काम है ए तुछ चब ठाना मैंने तुम्हें बताया ना मैं 15 मिनट ना ना मजसी हुए बैटो बिटी अब बोला तुझे काम है ए चुप रहे तेरे बिन कैसे हम रहे कैसे तुमसे हाल दिल कहे सॉरी थोड़ी लेट हो गई तुम क्या खुद को प्रिंसस समझती हो हां मुझे किसी के लिए वेट करना बिल्कुल पसंद नहीं पिये दूर है हम क्यूं मिलके भी ना हम मिले कैसे गुजारे बिन तेरे पल इंतजार करते हैं हम ऐसा क्या कुसूर हुआ हम को मिली क्यूं ये सजा कैसा मिला ये चाहत का सिला क्यूं हम हुए यूं बेवजा बोलो ना बोलो ना मुझे से हुए क्यूं मुख़ा मुझे लगता है इसके बारे में सोचने का समय आ गया है कॉलेज में तुभारे बारे में जो सुनाओ वो दुबारा नहीं होना चाहिए वैसे कल तुम लोग कैसे जाने वाले हो भूल गय क्या कल ही तुम लोग को जाना है वाट रिसॉर्ट बुक कर दिया है, जा के अपनी पैकिंग कर लो कोष्टमर कर दियुन कर दियु एपका मुझा जा मौसरेश ससले डियुर्ट कर दो है बेबी, वाट्सॉप वोलना capital nonprofit फोन युँ किया मतलब मैं समझां । impressive मैं था विखिंट त्भाफिन ओरा कर दोई यह क्या कह रही हो बीबी तुम तु मेरी जान हो तुम्हारे बिना में जी नहीं सकती है ऐसे भारी डायलॉग मारे थे तुमने वो सब भूल गई क्या मुझे लगाता तू मुझे से शादी करेगा इसलिए अब तो किसी और का हो चुका है ना तो मुझे क्यों फोन कर रहा है अपनी पतनी के साथ इंजॉय कर दुबारा मुझे कॉल मत करना मादव, लिसन, नो वे, चुपचाप गाड़ी चलाओ भूलिये, सर्थ, आपके लिए क्या कर सकती हूँ और स्वीट नेम प्लीज, सर्थ, शनाया सो शनाया, मादव के नाम पर एक रूम बोख होगा नाम प्लीज , रशनाया, सफेको स πα्लीन, और लो अंटाया प्लाएब है नाम नाम Hmm, शनाया यह शनाया थी, शनाया सुचेू नोग थाटकूव जाराओ मया मैं मैं प्लीज, स्पा्रिक समरी में कर दो, कर दो नेटाया अंट पहराए, स्थ, कर दो, शनायां किसका है मेरे एक्स बॉइफरेंड की अरे तो फिर इदर काई को लेकर रही है पागल यह तेरे ही लिए है कि हर रोज तुम लेट होते हो न कोई ना कोई रीजन बता के मैरी के साथ चिल करते हो अपसे नहीं होगा अरे लव यू माई-चान चल शिकार पर चलते हैं अभी अरे अभी ने तो क्या सुब जाएंगे चल चलते हैं चलते हैं पेट्रोल भरवा दिया है क्या अरे गाड़ी जब दिया है तो पेट्रोल भरवाया है होगा चल बैठ बैठ गई हम चले हां तुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद् कि आपको और आपकी वाइप को बोनफायर के लिए इन्वाइट कर रहे हैं वाइफ के साथ ही जाना होगा क्या हम दोनों नहीं जा सकते सर्थ फायर वहां नहीं यहां पर लगी है सेर्थ शिट बैचे मड़के चलके लड़के नाना थरक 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 थर क्या बाई इतनी जल्दी तुम थख गए क्या हुआ टांस करो खेट जोतने के लिए नहीं कह रहा हूं बाई सच में अच्छा ही होता अगर कहीं जाके ना खेट जोतता नहीं दोस्त मुझे थोड़ा डाउट है यह असल में तुम्हारी वाइफ ही है ना वाइफ नहीं है प्रो वाइफ जैसी है ओ अच्छा पागल कहीं के यह फिल्म है डरते हो तो बंद कर दो ना यह इनसान है यह भूत है इतना खतरनाक आइडिया इनको कहां से आता है आपरे यह देखके तो मेरा हलत खरब हो रहा है अरे हा थोड़ा सा डर लग रहा था यह देखने बाद पता नहीं यह काम करेगी की नहीं हां तो फिर अभी वो नहीं होगा यह क्या बात कर रही है अरविंदू में हम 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 करेगी जाओ भी यह बहुत होची आ रहे है दोनों पक्षों की दलीलों को सुनने के बाद आप दोनों को छे महीने एक साथ रहने का आदेश यह अदालत दे रही है अब आखरी सुनवाई सोला जुलाई को होगी हुआ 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 है मम्मे कॉफी मॉम कॉफी रहनुका सुजादा देमिट सारा काम यह मुझे ही करना पड़ता है यह देखो सुभा सुभाई शुरू हो गए पता नहीं क्या मजा आता है से लगता है खुद को बड़ी पींटर समझती है लीडी हुसेन कहीं की अरे क्या यह काम करता है कि नहीं हलो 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 यह क्या गन बेचते हैं रहे भाई सफेद वाले को शूट करता हूं अगर पूटा नहीं तो दुकांदर का सर पोड़ देगा क्या लग पाया अपने उपर वाला जब भी देता है तो जपड भाड़ के देता है आज समझ में आया अपनको चाहे चाहे इतना स्वादिष्ट कैसे अरे मस्तान भाई के चाहे के बाद यहीं चाहे है सच में जानती हूं तो क्या ओफिस आरे लिए हैं मत जाना आज हां रोकेगी ना रोकेगी ना मुझे पता है हां हलो मॉम मुझे तो सिंपल कॉफी बनाना नहीं आ रहा है माँ अभी मैं बहुत बिजी हूं कुछ चाहिए तो हिटलर को कॉल करो अब यह किस तरह का टॉर्चर है मॉम अलग तो मुझे रहना है ना हिटलर को क्या फरक पड़ेगा देखो मुझे अर्जन काम है तुम खुद यह बना लो ना मॉम गौड उसकी जो हालत है उसे देख कर मैं उसे प्रोजेक्ट से निकालने की सोच रहा हूँ मुझे लगता था कि वो कुछ हासिल कर लेगा कुछ बन जाएगा अखिर मेरे डैड ने सोचा क्या होगा पता है ऑफिस में सब के सामने उन्होंने मुझे कहा था कि यह फ्यूचर चैर्मन बनेगा और अब प्रोजेक्ट किसी और को दे दिया क मेरे डैड के पास अब पेशन सी नहीं है हमेशे हाब सकतर की विसनेस के बारे में सोचेंगे घर कि अगंने बिस्टवालों ने सोचेंग अरे आज तक मिरा अले कि नहीं नहीं ने पता है अरे मना करने के बाद भी उसके साथ रहना पड़ रहा है पता ऐसी सिचुएशन में भसा होना कि बिना दारू के दिमाग भी नहीं चलता अरे तो इतना फिकर काई को करता है जरा ठंडा दिमाग से सोच तेरे को खुद समझा जाएगा सब जो तेरे करना है वो कर पहले काम पर ध्यान दे समझाया क्या अरे मैं क्या देवदास लगता हूं क्या उसके बिना ना मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता समझा और पता जज ने छे महिने उसके साथ रहने का ओडर दिया अरे भागल अरे वो क्यों डिसाइड करेंगे मैं किसके साथ रहूँगा और छे महिने में वैसे भी क्या हो जाएगा अरे कुछ नहीं होगा भाई तू फिकर मत कर अरे कुछ नहीं होगा कोई भी हो मैं उसे थोड़ा ही टॉलरेट करती हूँ तुम यहां से जा सकते हो मैं यस सर आम कमिंग आखर यह सब क्या है तीन बार गलती की तो निकाल देगी क्या अरे उसकी फैमिली के बारे में तो सोचना चाहिए ना निकालने से पहले नोटिस भी नहीं दिया अलिया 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 दरवाजा खुलना जाओ यहां से जाके उस मैडी के साथ ही सो जाओ अरे प्लीज दरवाजा खुलना अब जगडा मत कर रहे यह कोई PG ऐस्टल है क्या मैं कोई वॉडन हूँ अब साथ में क्यू रहना है तुम्हारी कहानी सुनने के लिए अरे मैं तेरे को कोई कहानी नहीं सुनाता हूं रे दरवाजा खुलना नहीं खोड़ूंगे अरे प्लीज खोलना कल से कसम से मैं लेट नहीं आएगा रही खोलना मेरा बाबू लगता है आज पिर उप्वास करना बड़ेगा यह क्या है जब देखो मोबाइल में लगे रहते हो तू नहीं सुधरने वाला बोलो लता हाई आलिया हैपी बड़े टू यू थैंक यू यह क्या कोई कॉई कॉल नहीं कोई मेसेज नहीं बहुत अडिक्ट हो गई हो क्या उससे अच्छा बता कब मिलेगी ऑफिस में काम बढ़ गया है और अब तो घर में भी काम रहता है बस इसी में थोड़ा बिजी हो ग करते हैं डिनर पर मिले और फ्रेंट्स भी बुला लेना ना नाश्ता आज फ्रेंट्स और कॉलीक्स को डिनर के लिए इनवाइट किया है तो सोचती हूं आज तुम टाइम पर आ जाओंगे वो मैडी और मादुरी को भी बुला लेना ओके अरे इधर कहां जा रहा है अड़े पर अरे प्लीज यार अरे बस एक दिन छोड़ दे अरे आज आलिया का बड़े है डिनर के लिए सब फ्रेंट्स को घर पर बुलाया है अरे उसने तुम दोनों को भी बुलाया है उधर ही दारू पे लेना ना यार अरे वैसे भी मैं तु मेरी तो पूरी लाइफ बरबाद हो गई है कुछ समझ महीं ही नहीं आ रहा है छे महीने उसके साथ इस लाइक एल भागल हो रहा हूं मैं अरे तुझे ऐसे देख रहा हूं तो मेरे को तकलिफ हो रही है बहुत मुश्किल हो रहा है रहे तुझे बताने लाइख सला तो नहीं है पर मेरे लिए एक काम कर यार प्रॉमिस करके तु मेरी बात सुनेगा मैं प्रॉमिस करता हूं यार बोल तु छे महिने में सेपरेट हो सकता ऐसा कोट कर लो है एक साथ रहने के लिए डैडी कह रहे हैं अगर अलग होना है तो दुश्मन जैसा नहीं दोस के तरह अलग होना यार छे महिने कितना समय लगेगा बीतने में एक बार सोच कर देख भाई चल अब चलते हैं अरे भाई तेरी बात मैंने कभी टाली है क्या ठीक है चल जब से अप उनने होच शमाला है अप उनके मा कैसे दिखती अपने को यह भी नहीं पता लाइफ में बहुत प्रावल्म्स देखा है अप उनने पर तुने एक बहुत अच्छा काम किया दोस्त कि तुने आलिया जैसे लड़की को आप उनके जिन्दकी में बेज दिया हुआ आलके, आगा सिस्टर, आप उन लाइफ में पहली बर किसी को सिंसरली सिस्टर बोल रहा है, वो दिखने में ऐसा टफ दिखता है, लेकिन दिल से बहुत सॉफ्ट है, इस दुनिया में उसके अलावा अप उनका और कोई नहीं है, मेरा उसका क्या संबंदे बताओ, पर जब से उसने अप उन चोटा है, आपको सलाह देने लायक तो नहीं अपन, एक बार उससे दोस्ती करके देखो, फिर कभी उसको छोड़ नहीं पाऊगी, आपके मर्जी होगी तो आप अलग हो सकते हो, ऐसा कानून में है, छे महीने को कितना समय लगता है बीतने में, नहीं पसंद है तो आलग होना अच्छा है, पर दोस बन के अलग होना, ओफिस में तो ये बड़ी-बड़ी बाते करती थी, डिंगे मारती थी, अब देखो, किसके पल्ले पड़ गई, उस लफंगे से महबबत करती है ना, गॉल्फेंड के जरम दीन से कोई जरूरी काम होता है, हेई, गाड़ी साइड में लो, क्या हो सर, चलो बाहर निकलो, हूँको इसमें, सर, सर, हूँको, ड्रिंग करके गाड़ी चला रहे हो, सर, सर, प्लीज, सर, बड़े साब के पास सलो, पर इसली जाना है, सर, प्लीज, क्यों लो, ठीक हो के जाना है, सर, प्लीज, सर, पीकर गाड़ी नहीं, सर, इतने अद्वर्टैजमेंट करके जिछाते हैं हम लोग, चलो गाड़ी साइड में लोग, शुलो गाड़ी साइड में लो, थिलो चलावारी, जाव बाही नहीं, करें लेजा भाई ने जाओ क्या देख रहो लेकर जाओ सुनाने तुमने जाए निसेंस क्रेट मत करिये जाए चलो आजाओ हेलो लता आल्या वो नहीं आया अरे मैं तुझे समझा रही थी आल्या पर तू माने ही नहीं वो सर्विंद पर मुझे पहले भी भरोसर नहीं था अब देखना बात यहां तक पहुच गए मेरी लाइफ में भी कोई था मेरा पती वो बहुत एक घटिया इंसान था उसके लिए मैंने अपना सब को छोड़ दिया पर वो बिना किसी कारण मुझे छोड़ के चला गया मैंने भी तुमारे ही तरह कुछ भी एक्सपेक्ट नही भी नहीं मिला अल्या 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 जोंट क्राया अल्या मैं तुमारे पास आ रही हूं बाए अल्या बेबी कहाँ हो मैंने तुम्हारे साथ रहने के लिए बहुत ट्राय किया पर यह तुम्हारे लिए मुश्किल है अभी पता चला मुझे पसंद नहीं था फिर भी पहली बार तुम्हारे साथ शैंपेन पीने का सोचा श्का ऐससे मृणे आपा सक्विक छा बतॉर वराभवी बाए अल्या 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 भारान अल्या वादन आ गाई तो, आलिया, तू सांथ नी होगी, तो अपन पागल हो गया है ये सर कुछल रहा है आलिया अरे तुझको समझ नहीं आता है का रे तुरे अलिया अब ये भी अपनको दमकी दे रहे रहा है चल गर चलते हैं अरे तुरे को क्या गोर्रे लिए जाके बुलानो उसको एई तु क्या देख रहा है इसको निकाले हां से बाहर कर इसे अरे मेरे बाद तक है तो मारें अल्या, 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 अउए, साथिया प्यार मेरा पहचानाना मुझे को छोड़ दिया गलियों से तेरी चला तनहा भटकूं तुझ से दूर चला छोटी मंज़ चैन पड़ेना दिल लागेना तिरवन साथेया दार मेरा पहचानाना मुझे को छोड़ दिया प्यार मेरा पहचाना मुझे को छोड़ेना दिल लागेना दिल लागेना दिल लागेना साथ में तेरे दिन जो बिताये कैसे हम बूले यादों में तेरी तड़कते हैं हम आके देख ले सुना मेरा तेरे दिन जहां है जीया जाएना चैन पढ़ेना दिल लागेना तिर बिल साथिया प्यार मेरा पहचानाना मुझे को छोड़ दिया चैन पढ़ेना दिल लागेना तेरे बिन साथिया ओ मेरे साथिया वाव ब्यूटिफुल है है नो मैंने लड़की सुन्दर ऐसा नहीं का पेंटिंग बहुत अच्छी ऐसा का मतलब लड़की तो सुन्दर है ही पर उस तरफ मुडी हुई है ना मेरा मतलब पेंटिंग बहुत अच्छी लग रही है यूनों मैंने कल दूपहर से कुछ खाया नहीं है आम सो हंग्री अरे आम सो सॉरी मैंने कुछ भी नहीं बनाया है कम ओन कोई बात नहीं है मैं हुना यूनों वाट मैं खाना बनाने में एक्सपर्ट हूँ आप जाके रेडी हो जाएए मैं ब्रिक्फिस्ट बना कर लेकर आती हूं जा कि अजए झाल यूपष रच्छा यूजए यूए यूए यूपष तो यूजए यूवष यूए यूए बाई अरे इतने बड़े पब में एक भी लड़की दिखाई नहीं दे रही है यार कोई नहीं दिखाई दे रही है बहुत सुन्दार है एलो वेटी क्या हुआ मातुरी बात नहीं बनी क्या इस ओके कोई बात नहीं उन्हें मेरा काम शायद पसंद नहीं आया हाँ समझ के अरे क्या हुआ यार छोड़ दे भाई अरे भाई दुखी क्यों बैठा है मैटी को फोन करना क्या बकवास कर रहा है कौन दुखी है अपन दुखी है तेरे को बोला क्या मैंने अरे तुमको पहले ही बोला है उसको फोन करके बेकार में परिशान नहीं करने का वो अभी अपने लाइफ में सुदर्रेला है, समझ आया, मैं क्या बोल रहा हूँ? और अपुन का क्या है, अली अपुन से बहुत प्यार करती है, यार, वो मेरे को छोड़ के कहीं नहीं जाएगी तुम लोग अपुन को क्या गुर्रे लेओ, बियो ओडर करो, अरे क्या है, यार, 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 माधुरी, अंदर आ सकता हूँ क्या, या, प्लीज कम, है, यह क्या है, इनकम्प्लीट है, अच्छली वो सिर्फ पेंटिंग नहीं है, आम तौर पर पेंटिंग करने के लिए थोड़ी चीज़ें देख कर करते हैं, थोड़ी कल्पना से करते हैं, पर कुछ होती हैं जिन्हें अनुभव से करना पड़ता है, अच्छा, कितने दिन पर काम कर रहे हूं, वो कम्प्लीट होने के बाद एक सोलो एग्जिबिशन रखने का मेरा इरादा है, नाइस, वन सेक्ट, अरे प्रेम, बोलना, हलो मैडी, अप्डेट्स अन प्रोजेक्ट, तुम्हारे डैड ने अप्रूफ किया, क्या, अरे मुझे एक बात बता, हम इस प्रोजेक्ट को कितने सालों से कर रहे हैं, और कितने साल, अब हम और नहीं रुख सकते, I think we started it last March, April, May, June, July, मुश्किल से पांच महीने, अरे भाई, हम पांच महीने में ही इस प्रोजेक्ट से इरिटेट हो रहे हैं न, यहां एक लड़की है, जो दो साल से सिर्फ एक पें अरे कुछ नहीं, मादूरी, रेम से वो प्रोजेक्ट के बारे में बात कर रहा था, कौन सा प्रोजेक्ट, है, मैंने बताया नहीं न, हम एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो उसी के बारे में बात कर रहे थे, ओ, कंग्राचुलेशन्स, क्या ज़रूरत है मादूरी, जो कर सकत प्रहुब प्रहुब झाल साब टाइम कितना हुआ है अरे रिलाक्स रहे यार जोग खरेगा तो हसने का ताकत भी नहीं है अगली बार नहीं देखोंगा अगर तुम मेरा दोस्त है यह लास्ट वार्निंग है हेई पेंटिंग तो बहुत अच्छी है वैसे एक बात बताओ इससे कलपना से बनाया है या फेर अपने अनुभव से यह कलपना से बनाई हुई पेंटिंग है अनुभव से थोड़ा मुश्किल होता है न वाई इतना मुश्किल कियो होता है क्यूंकी यह सब सिर्थ ट्रीम्स में ही possible है रियालिट्य में ऐसा नहीं हो मादुरी, पांच मिनिट में रड़ी हो जाओ वो क्यों? रड़ी हो जाओ, बताताओ बाद में ठीक है सुने दिल की धड़कन आसंग में प्यार विखा जाए हम आसंग में सुन लो जरा तुम मेरे दिल की सदा चाहा है तुम को मेरे दे इतहा सुकों आया दिल को मेरे तुझा मिला जीने का मुझा का भी सहारा मिला सांसों में बस हो तुम हो तुम ही मेरी दुनिया राहू में चले अब हम आसंग में सुरी माधव राहूल के साथ मेरा एक छोटा बैड एक्सपिरेंस था कूल माधव रिलाक्स अगर जिंदगी एक बुरी याद के साथ जिएंगे ना तो हम उसे ही सचमान बैठेंगे यू शुड मूव ओन सुना था दिल मेरा बिल तेरे ये जहाँ ओ मेरे माहिया तुम से मिले हर खुशी रंगों से सज गए ये मेरी दुनिया नीदों में सिर्फ तू ख्वाबों में चहरा तेरा हर पल में है साथ तू ओ साथी रे तुम से ही है खुशी बातों में जिक्र तेरा हो तुम ही मन्जिल मेरी हर राहने जीले ये लम है हम आसंग में बाते करे कुछ हम आसंग में सुने दिल की धड़कन आसंग में प्यार में खाजाएं हम आसंग में सुने दिल की धड़कन आसंग में प्रेम तुने प्रोजेट के बार में इसी को बताया क्या नहीं यार क्यों और यहां एस इस है प्रेजंटेशन चल रही है अरे क्या बात कर रहा है तो सुबह सुबह पी रखी है क्या है आप अलो एप्रेम मैं तुझे बात में कॉल करता हूं एक्सेलेंट मादाओ नाइंस डाड पर यह सब आपको मिला कैसे मादरी ने भेजा हमारी टीम को I was confident of him proud of him my boy Thank you Dad Franken सुन मेरे ओ साथिया सवालों में जवाबों में तु ही एक तु ही मेरी धड़कन सासों में ख्वाबों में तु ही ओ मेरे साथिया कब आये तु है मैं असल में एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था सिरियूसली इम हैपी मेरी लाइफ में सब केक वाख है साथ बट इन इसमाटर आई कुदेंट टु इट पर तुम ने यह कर दिखाया यू नो इत वर्ग अजिक फो में मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है मादफ आई थिंक यू डिजर्व इट नो बट फो मी इट मेंस अलॉट फर्स्टाइम इन माइ लाइफ आई लाइफ आई अचीव सम्धिंग आज आज ओफिस में सब क्लैप कर रहे थे ना पहली बाहर मुझे जन्यूइन फीलिंग आई मैं अपने आपको नया सा महसूस कर रहा था चला लेट सेलिब्रेट इस मोमेंट ये वेट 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 अच्छली कल मैंने महर्शी मास्टर को घर पर डिनर पर बुलाया है इसलिए मैं बाहर नहीं जा सकती आप अपने फ्रेंड्स के साथ नो वेट इस अल बिकास अव यू इन इन तो सेलिब्रेट विथ यू हाई सिर्व हाई मादुरी मादुरी तुम्हारे लिए एक सर्प्राइज है कैसा सर्प्राइज जस्ट शेके तुम्हारा काम उने पसंद आया स्पॉंसर्शिप भी मिल गई है कंग्राट्स मादुरी यू फानली इतने सालों के बाद ड्रिंक्स शेयर करने के लिए मुझे एक अच्छी कंपनी मिल गई आपको मादफ को भी कंग्राचुलेशन्स बोलना होगा अच्छा क्यों क्योंकि इनके डाड इनके आप प्रेजंटेशन के लिए मान गए है वाव कॉंग्राचुलेशन्स हाँ सर इट्स माइ फर्स्ट अचीवमेंट तो फिर डवल चीर्स सर बोस नहीं बुलाया है हाँ हलो क्यों भी वो लुके पठे दोस्त को पूरी तरह से भूली गया ना तू ए बसकर यार तेरे बाप ने अप उनके या नौकरी पे लगाया तो सोच रहा हो कि फुरसत से काम करूँ और तुम लोग परिशान करते हो सर बोस इंतजार कर रहे है जाये ना बहुत टाइम के बाद अप उनके जिगरी दोस ने फोन किया भाई जा रहा हूं ना क्या मेरे भाई बहुत बिजी लग रहा है तू आजकल बहुत बड़ी तोप हो चुका है तू हाँ भाई यहां आप उनेक मेट नहीं रहेगा तो यह लोग ठीक से काम नहीं करते हैं किसी भी तरह से कंपनी को अप उनकोई ऊपर लेके आना है वो सब छोड़ पर तेरा क्या चल रहा है तू और मादुरी सेट हो गए ना हाँ मेरे भाई वो तो सच में बहुत खुश है एंड आम अल्सो वेरी हैपी सुपर है भाई और क्या चाहिए फिर चल जल्दी से एक पार्टी करते हैं अच्छा चल में चलता हूं यह मैनेजर पहले से अप उनको काटने के लिए बैठा है ठीक है ना चल पर बाई ठीक है मेरे भाई बाई एव एवर सीट सर के लिए कॉफी लेकर के आओ अजल अपन कॉफी नहीं चाय पीता है तो फिर चाय लेकर के आओ जोटू चाय में शक्क्र कम डालना ठीक है सर कुछ भी हो तुम लगी बहुत हो मांगने पर ही तुम्हें जॉब मिल गई कोई सवाल करने वाला बॉस भी नहीं है समय पर तुम्हें सेलरी मिल जाती है दोस्तों के साथ फूल मस्ती करते हो अच्छा, तुम्हारी एक गर्फरेंड भी है न तुम कुछ भी करो लेकिन वो कुछ नहीं कहती है तुम्हारी जैसे किस्मत मेरी नहीं है बाई और हाँ वो लड़की ने वो बाइक भी तुम्हें दे दी है क्यों तुम कोई मामूली इंसान नहीं हो मैं तो कदा मज़दूरी करके यहां तक पहुँचा हूँ यह चाप गई तो कुवे में कूदना ही पड़ेगा बहुत मेहनत करके मैं इस पोजिशन पर पहुचा हूँ आज मुझे इस पोजिशन के कीमत पता है आफिस में या तो तुम रहोगे या फिर मैं रहूँगा डिसाइड करो अरवे अकाउंट से अपने पैसे लेते वे जाना नहीं मायूसी मुझ में यूँचा गई है होगाना मुझे सा मुकतर का मारा जीते जितन से रूह जा रही है हाँ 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 वंदिशें फातिल दिल की मुझे तड़ पाएं खौईशें इश्क की तेरी तेरे दर लाएं मेरे मौला मेरे मौला पूले को राह दिखा दे मेरे मौला रहमों करम बरसा दे मेरे मौला विखर गए देहलीज पेजो विखर गए देहलीज पेजो विखर गए देहलीज पेजो विखर गए देहलीज पेजो खाबों को फिर से बसा दे मेरे मौला रहमों करम बरसा दे मेरे मौला विखर गए देहलीज मैं फिल्मे है तनहाई भरी धूने दर बदर तुझे धड़कन मेरी चिल्मन दर्मिया उसको तुह का मौला तरसू जिसको मैं जन्नत वो दिखा मौला इस बेंकरार दिल की पुखार सुन ले रे मेरे मौला गर तू कहे तो करू जानी सार तुझे पे है मेरे मौला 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 चमन जो उजड़ा खिला दे मेरे मौला कहर को सर से हटा दे मेरे मौला बेचैन दिल को सुकून मिले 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 डहतीय करते वे तेजिते वसे अबाथ आसेचर लाँ사 आ आसा एक कांदा दिला दे मेरे मॉला रह्मु करम परसा दे मेरे मॉलाँ अबुलेंस ? Hello What ? What the hell are you saying ? But here is a work asset परविन अंदर है माधव भी आया है पिरको टेंशन मतलों कहरी हो ना तुमसे शान्त हो जाओ कि कि अजया है के जिंदगी में मैं पहली बार रो रहा हूं आलिया कि दर्द क्या होता है है व तब पता चला जब जब माध्री मुझसे दूर हूने लगी ठी फिर बहुत दर्द महसूस हो और आज जब मेरा ये दोस्त जिन्दगी और मौत के बीच जूज रहा है तो बहुत धर्द महसूस हो रहा है जब हमबर कोई जिम्मेदारिया नहीं थी तब हम आजाद पंची की तरह खुश रहते थे तो अब ऐसा क्यों हुआ जब हम बेकार पड़े रहते थे तो कोई नहीं पूछता था अब जब हम बदलने के कोशिश कर रहे हैं तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है अभी अभी तो रिलिशन्शिप की ब्यूटी मुझे रियलाइज उपाई है देखो आलिया पिछली बार जब मैं इससे मिला था न तो ये कह रहा था ये तुम्हारे साथ खुश है और पता है मुझे भी ये बदलने की सलाह दे रहा था जैसे कि मेरा बड़ा भाई हो मेरी लाइफ सेट करके ये देखो ना इसके साथ क्या हो गया आलिया वो मुझे कह रहा था कि तुम्हारे बर्दे के बाद वो दारू नहीं पिएगा पर मैंने अपनी प्रॉब्लम की वज़े से उसे दारू पिलाई वो तुम्हारे बर्दे की दिन तुम्हें गिफ्ट देने वाला था पता है यह देख यह तो कमाल किया यार यह कुछ नहीं है हमारे रिलेशन्शिप को शादी में बदलने का सूच रहा हूं अब यह कैसा है दोक्तर है यह आउट अफ दिन जैंक यू दोक्तर एक अमसकम वक्त सुदर्जा क्यों रहे कितना समझाया दारू मत पिया कर यह तो आउड मारे लास्ट प्रेकफिस्ट नहाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सुनो इतने दिनों की जर्नी की है एक हग तो बनता है ना यहाँ सुनो इतने की जर्नी की जर्नी हैं मरने की वज़ा घर के ओनर को देखता हूँ तो हॉरर मूवी के भूच जैसा दिखाई देता है वो कैसा दिखता है? काला वैसा जैसा चाय पीने की सोचता हूँ तो उधार देना छोड़कर मुझे इंसान का दर्जी नहीं दे रहे है दर्जी नहीं रहे, दर्जा है वो कैसा पड़ाई किया है तू? उधार मतलब? पैसा, पैसा क्रेडिट ना? हाँ, वै ओके, मेरा जूनियर सभू जी कॉलिज में हमारे सामने खड़े होने से पहले जो डरता था वो अब मेरा टीम लीडर बनके धमकी देने लगा तुमारे जूनियर का नाम सब्बा है क्या? अरे, उसका नाम सब्बा नहीं, सुब्बू है अब उनने जान बुछ कर उसका इसा नाम रखा है उसका और अपनका जमता नहीं ओके, वो बॉस ने तो मुझे सफेद बाल की तरह उखाड के पेग दिया ओफिस टाइम में गल्फरेंट को कॉल करके बाते करेगा तो यहीं होगा ना इसके बारे में क्या बात करना, चोड़, नेक्स पॉइंट, नेक्स पॉइंट, नेक्स पॉइंट, अहां, ओके मैडी से मिलकर एक हफ्ता बीद गया उसे मेरा हाल पता चलेगा तो डिस्टरब हो जाएगा वैसे भी वो बहुत होशियार है हाँ, मैंने उसको फोन ने किया, वो अभी अभी तो सुधर रहा है उसको फोन करके अपन प्रॉब्लम में बताता तो, ना लाखों में एक आलिया को दूर कर दिया अब वो मेरी शकल देखना तो दूर, मेरा फोन भी नहीं उठाती है सही तो है, तोने फोन बंद करके रखा, तो मैं किस से बात करता? अम सॉरी, दुबारा नहीं करूँगी लव यू मुझे दिलासा देने के लिए कोई नहीं है, तो अब मैं जी कर क्या करूँ? दुबारा ऐसी बातें लिखी और मरने का सोचा ना तो गोलियां खाके तो बाद में मरोगे, उससे पहले मैं मार दूँगी समझ गए ना? हे, जीने के लिए भी तुमने वजा लिखी एक ही है एक, एक हाथी होगा तो काफी है? ए, वो हाथी नहीं, साथी, साथी है हाथी और साथी का जो फ्रेंस पता नहीं है किसका हाथी? किसका हाथी? यह थी हमारे फिल्म एक्स्टा मजा, नमस्टे